Hello guys, welcome to this channel. Last video में हमने पढ़ा था HTML tags क्या होते हैं और देखा था बेसिक स्ट्रक्चर एक HTML website का। आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं हेडिंग और पैराग्राफ Tags. जब भी हमें वेबसाइट पर एक हेडिंग लिखनी होती है, एक टाइटल लिखना होता है, तो उसके लिए हेडिंग टैग का यूज किया जाता है। जैसे देखिए लास्ट वीडियो में हमने बेसिक स्ट्रक्चर जब देखा था HTML website का, तब एच वन टैग का यूज करके एक हेडिंग लिखी थी हेलो वर्ल्ड। एक बार हम इसे फिर से रन करके देखते हैं, यहाँ गो लाइव पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए आपकी हेडिंग शो हो गई हेलो वर्ल्ड। HTML में हेडिंग लिखने के लिए आपके पास सिक्स लेवल्स होते हैं, इसको कहते हैं लेवल वन। मैं यहाँ पर हेलो वर्ल्ड की जगह लिख देती हूँ हेडिंग वन, ये हेडिंग वन हो गई, इसे कहते हैं लेवल वन। मैं आपको दिखाती हूँ नेक्स्ट फाइव लेवल। यहाँ लिखते हैं एच टू। अब आप जैसे ही एच टू लिखेंगे आपको सेकंड हेडिंग के लिए यहाँ एमिट एब्रीविएशन शो हो रही है, यहाँ आप जैसे ही एंटर करेंगे आपके पास पूरा का पूरा टैग आ जाएगा। देखिए यही फायदा होता है एमिट का। यहाँ पर लिखते हैं हम हेडिंग टू। अब हेडिंग टू लिखनी है, इसके बाद देखिए आपको नेक्स्ट लाइन पर आना है, तो आप क्या करेंगे, पहले आप यहाँ क्लिक करेंगे और फिर एंटर करेंगे। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि यहाँ से ही आप कंट्रोल और एंटर प्रेस कर दीजिए। जैसे ही आप कंट्रोल और एंटर प्रेस करेंगे, आप कहीं पे भी हो तो आप नेक्स्ट लाइन पर आ जाते हैं सीधा का सीधा। ये देखिए अब यहाँ पर हम लिख लेते हैं एच थ्री, एच थ्री होगी हमारी हेडिंग थ्री, ऐसे ही H four heading four, H five heading five, H six heading six. ये होती है हमारे पास सिक्स हेडिंग्स। यहाँ पे आप कोई भी कंटेंट लिख सकते हैं। मैंने heading one two three four six आपको समझाने के लिए लिख दिया है। ये होती है आपकी सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट हेडिंग। पहले एक बार रन करते हैं और आपको दिखाती हूँ मैं। ये देखिए ये है आपकी सिक्स हेडिंग्स। एक बार हम जूम कर लेते हैं थोड़ा सा। ये देखिए हेडिंग वन आपकी सबसे बड़ी हेडिंग है, उसके बाद आती है आपकी heading two, heading three, heading four, five, six. जो एच वन टैग होता है वो उसका साइज सबसे बड़ा होता है और जो एच टू टैग होता है उसका सबसे छोटा है। ऐसे ही फर्स्ट लेवल से सिक्स लेवल तक आते आते हेडिंग्स के जो साइज है वो डिक्रीज होते चले जाते हैं। हेडिंग वन आपकी वेबसाइट की सबसे इंपॉर्टेंट हेडिंग होती है और हेडिंग सिक्स आपकी वेबसाइट की सबसे लीस्ट इंपॉर्टेंट हेडिंग होती है। जब हम हमारी वेबसाइट को रैंक करवाते हैं गूगल पर तो इन हेडिंग Tags का यूज करके आपकी वेबसाइट रैंक करती है। वो आपकी वेबसाइट होती है ना गूगल के फर्स्ट पेज पे आ रही है, सेकंड पेज पे आ रही है, फर्स्ट पेज पे भी कई बार आपकी वेबसाइट फर्स्ट नंबर पे होती है, फिर सेकंड नंबर पे, थर्ड नंबर पे, वो होती है आपके वेबसाइट की रैंकिंग गूगल पर। जब आप एक वेबसाइट बनाते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट हेडिंग आप एच वन टैग का यूज करके लिखते हैं, क्योंकि वो आपके ब्राउजर को बताता है कि ये आपके पेज की सबसे इंपॉर्टेंट हेडिंग है, इसीलिए हेडिंग Tags का यूज करते हैं। अगर आपको दो हेडिंग लिखनी है तो आप सोचेंगे कि मुझे अगर बड़ी हेडिंग लिखनी है तो एच वन टैग का यूज कर लूं और छोटी हेडिंग लिखनी है तो एच टू टैग का यूज कर लूं। ऐसा नहीं होता। आप Tags का यूज साइज के अकॉर्डिंग नहीं करेंगे, आप अपने लेवल के अकॉर्डिंग करेंगे। अगर आपको लगता है कि सबसे इंपॉर्टेंट हेडिंग है तो आप एच वन टैग का यूज करेंगे, फिर एच टू टैग का, ऐसे आप हेडिंग Tags का यूज करेंगे। आप इनके साइज के अकॉर्डिंग हेडिंग Tags को यूज नहीं करेंगे। अगर आपको साइज ही चेंज करना होता है तो आप एक फॉन्ट साइज प्रॉपर्टी होती है जिसे हम CSS में पढ़ेंगे, फॉन्ट साइज का यूज करके इनका साइज चेंज कर सकते हैं। अगर आपको बड़ी हेडिंग चाहिए तो आप एच वन टैग का बिल्कुल यूज नहीं करेंगे, आप एच वन टैग का यूज करेंगे जब आपको बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट हेडिंग अपनी शो करनी है। अगर आपको लगता है कि कोई ऐसा टाइटल है, कोई ऐसी सब हेडिंग है मेरे वेब पेज में जो लीस्ट इंपॉर्टेंट है, तो मैं उसे एच सिक्स।
का यूज करके लिख सकती हूँ। तो ये होते हैं आपके हेडिंग टैग। इसके बाद आते हैं हमारे पैराग्राफ टैग। पैराग्राफ टैग अपने आप में नाम शो कर रहा है कि आपको जब भी एक पैराग्राफ लिखना होता है तो आप पैराग्राफ टैग का यूज करते हैं। पैराग्राफ टैग को हम रिप्रेजेंट करते हैं पी से। मैं यहाँ एंटर करती हूँ पी और देखिए यहाँ पर आपको एमेट में शो हो गया है और एंटर करते हैं। ये होता है आपका पैराग्राफ टैग। ये आपके पैराग्राफ का ओपनिंग टैग है और ये आपके पैराग्राफ का क्लोजिंग टैग है। इस पैराग्राफ में आप कुछ भी लिख सकते हैं। लेट से मैं लिखती हूँ दिस इज अ पैराग्राफ, तो ये आपका होता है पैराग्राफ। ये देखिए यहाँ पर आपका पैराग्राफ आ गया, दिस इज अ पैराग्राफ। जब भी आपको पैराग्राफ लिखने हैं आपकी वेब पेज में तो आप पी टैग का यूज करेंगे, पैराग्राफ टैग का। आपको याद होगा मैंने आपको एक लाइव सर्वर के साथ साथ लाइव प्रीव्यू एक्सटेंशन भी इंस्टॉल करवाई थी, तो हम वो भी देख लेते हैं। इसे क्लोज करते हैं और यहाँ पर आपको HTML फाइल में राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करेंगे अगर आप तो आपको यहाँ पर शो प्रीव्यू शो होगा, इस पर क्लिक करना है आपको, आपका वेब पेज शो हो गया। अब देखिए अब यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप जो भी चेंज करते जाएंगे आपको यहाँ साइड बाय साइड विजिबल होते चले जाएंगे। वो पहले हमें क्या करना पड़ता था, हम बार बार गूगल क्रोम पर जा रहे थे, अब हम यहीं से हमारे पेज को देख सकते हैं। पैराग्राफ मैंने लिखा, अगर मुझे चाहिए कि मेरी वेबसाइट में तीन पैराग्राफ हो तो मैं फिर से पी टैग का यूज करूंगी और यहाँ पर लिख दूंगी दिस इज सेकंड पैराग्राफ। देखिए मैं यहाँ पर चेंज करती जा रही हूँ और आपको यहाँ पर चेंज शो होते जा रहे हैं सारे के सारे। ये आपका आ गया सेकंड पैराग्राफ। अब पी टैग क्या करता है, जब भी आप एक न्यू पी टैग लेते हैं, नया पैराग्राफ लिखते हैं, तो वो हमेशा न्यू लाइन में ही जाता है, जैसे आपके हेडिंग Tags थे। अगर मुझे एक और पैराग्राफ लिखना है तो मैं यहाँ पर लिख सकती हूँ दिस इज थर्ड पैराग्राफ. अब मैं आपको लॉरेम इप्सम से इंट्रोड्यूस कराती हूँ। लॉरेम इप्सम क्या होता है, जैसे आपको यहाँ पर कोई आप वेबसाइट बना रहे हैं लेकिन अभी आपके पास टेक्स्ट नहीं है, आपको ये नहीं पता मुझे एक्चुअल क्या टेक्स्ट यूज करना है, तो अब आप जब वेबसाइट बनाते हैं तो आपको एक डेमो टेक्स्ट की जरूरत होती है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ लिखेंगे पी टैग। अब मुझे यहाँ डेमो टेक्स्ट चाहिए तो मैं विकीपीडिया से पे जाऊंगी और वहां से टेक्स्ट कॉपी करके लाऊंगी। उससे बढ़िया आप यूज कर सकते हैं लॉरेम इप्सम का। आप यहाँ लिखिए lorem, L O R E M, lorem, और यहाँ पर आपको जितने भी वर्ड्स चाहिए डमी वर्ड्स, आप उतने वर्ड लिख दीजिए। जैसे मैं यहाँ लिखूं फाइव और एंटर करूँ तो देखिए मेरे पास फाइव वर्ड्स आ गए यहाँ पर। अगर मुझे चाहिए ज्यादा वर्ड्स तो मैं यहाँ लिख दूंगी फिफ्टी और ये देखिए आपके फिफ्टी वर्ड्स आ गए। ये देखिए आपका पूरा का पूरा एक डेमो टेक्स्ट आपको यहाँ पर शो हो गया है। ये आपका जब आप डेवलपमेंट करते हैं तो आपका काम आ जाता है। अब यहाँ देखिए यहाँ पर आपको एक स्क्रॉल बार दिख रहा है, ये स्क्रॉल बार आ गया आपका, क्योंकि आपका पैराग्राफ कितना ज्यादा बड़ा है इसलिए आ गया है। अब आपको चाहिए कि ये स्क्रॉल बार हट जाए तो आप यहाँ पे आइए व्यू में, व्यू में आने के बाद आप वर्ड रैप पर क्लिक कर सकते हैं या आप यहाँ पर अपना कीबोर्ड शॉर्टकट भी यूज कर सकते हैं। Alt plus Z keyboard shortcut use किया हुआ है। अगर आप इसे चेंज करना चाहते हैं तो आपको मैंने कीबोर्ड शॉर्टकट्स को कस्टमाइज करना भी बताया था जब हमने वी एस कोड को इंस्टॉल करना सीखा था, आप वो भी कर सकते हैं। या यहाँ पर आप व्यू में आकर सीधा वर्ड रैप पर क्लिक कर सकते हैं। ये देखिए आपका स्क्रॉल बार चला गया। जब भी आपको डमी टेक्स्ट लिखना होगा आप लॉरेम इप्सम का यूज कर सकते हैं। ये आपको डमी टेक्स्ट दे देगा, आप जितने भी वर्ड्स कहेंगे उतने ही वर्ड्स यहाँ पर आपको शो हो जाएंगे। एच में एक चीज़ बहुत अच्छी है, जितने भी Tags होते हैं उनके नेम ही स्पेसिफाई कर देते हैं उनका मीनिंग। जैसे कि यहाँ पर पी है, पी का मतलब ही पैराग्राफ टैग है, एच मतलब हेडिंग टैग। जितने भी टैग होते हैं उनके नेम ही स्पेसिफाई कर देंगे कि इनका मीनिंग क्या है। पी मतलब पैराग्राफ, एच मतलब हेडिंग टैग। एक होता है ब्रेक टैग। सपोज कीजिए आपने ये पूरा का पूरा पैराग्राफ लिखा, ठीक है, इसी पैराग्राफ में अगर आप चाहते हैं कि आपको एक ब्रेक मिल जाए, लाइन ब्रेक, या तो आप दो पैराग्राफ लिखिए अलग अलग तो आपका एक लाइन ब्रेक आ जाएगा। लेकिन आपको चाहिए आप बिना कोई और पैराग्राफ का यूज करें, इसी लाइन में चाहते हैं कि आपका ब्रेक आ जाए, तो आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं बी आर टैग का। बी आर टैग होता है आपका ब्रेक टैग। जैसे आपने यहाँ बी आर लिखा, यहाँ पे ब्रेक आ गया, लाइन ब्रेक। आपकी ये वाली लाइन न्यू लाइन से स्टार्ट हो चुकी है, पहले ये सेम सेम लाइन में स्टार्ट हो रही थी, अब ये न्यू लाइन में आ चुकी है। टैग का काम होता है न्यू लाइन ऐड करना। अब आप सोचेंगे कि जैसे हमारा पी टैग था, पी टैग में क्या था, एक आपका था ओपनिंग टैग और उसके बाद था एक क्लोजिंग टैग, लेकिन बी आर टैग में क्लोजिंग टैग है ही नहीं। ये तो आपका बी आर टैग में ओपनिंग टैग हो गया। आप सोचेंगे क्लोजिंग टैग कहाँ है, B R tag self closing tag होता है, इसे एम्प्टी टैग भी बोला जाता है क्योंकि इसमें कोई क्लोजिंग टैग नहीं होता, इसे ऐसे ही यूज किया जाता है HTML में। ब्रेक टैग एक लाइन ब्रेक को इंसर्ट करने के लिए यूज होता है, सेल्फ क्लोजिंग टैग या इसे एम्प्टी टैग भी बोला जाता है। अब एक चीज मैं आपको और बता देती हूँ HTML में, जैसे ये आपका पैराग्राफ है, यहाँ पर आप पूरा पैराग्राफ लिख रहे हैं, यहाँ एमिट से पहले मैं बहुत सारा स्पेस देना चाहती हूँ, मैंने कितना सारा स्पेस दे दिया है, लेकिन यहाँ पर देखिए पैराग्राफ में कोई स्पेस नहीं आया, कहीं और स्पेस देते हैं और उसके बाद देखते हैं, ये देखिए कहीं भी स्पेस नहीं आ रहा है। HTML इस पूरे स्पेस को एक ही स्पेस काउंट करता है, जितना भी ये स्पेस आ रहा है ना वो उसको एक ही स्पेस काउंट करेगा। HTML आपके मल्टीपल स्पेसेस को कोलैप्स करके सिंगल स्पेस में कन्वर्ट कर देता है, सिर्फ एक ही स्पेस को काउंट करता है, इसलिए आपको एक ही बार स्पेस देना है। अगर मुझे यहाँ पर लिखना है, जैसे मैं यहाँ लिख देती हूँ this is a new paragraph, देखिए ये यहाँ पर नीचे लिखा आ गया this is a new paragraph. आप सोचेंगे कि मैंने तो यहाँ पर कोई भी टैग यूज नहीं करा, कोई हेडिंग टैग, कोई पी टैग, कुछ भी यूज नहीं करा और यहाँ पर आपका टेक्स्ट लिख दिया और वो HTML का यहाँ शो भी हो गया। बॉडी टैग में कुछ भी लिख दीजिए, कहीं पर भी लिख सकते हैं आप। HTML कोई एरर तो शो करती नहीं है, लेकिन ये अच्छी प्रैक्टिस नहीं है कि आप कहीं भी कुछ भी लिख दीजिए। आप Tags का यूज करके ही HTML लिखेंगे तो आपका पेज बाद में जब आप पेज को रैंक करवाते हैं वो बहुत ईजी हो जाता है। तो हम इसे हटा देते हैं। और आपने एक चीज और नोटिस करी होगी कि यहाँ पे देखिए स्पेस था, HTML ने इस पूरे स्पेस को एक ही स्पेस में कन्वर्ट कर लिया, कोलैप्स कर दिया सारे स्पेसेस को। अब मैं आपको दो इंपॉर्टेंट सोर्सेज बता देती हूँ HTML पढ़ने के। अगर आपको HTML कहीं से पढ़नी है, सीखनी है, तो आप क्या कर सकते हैं, जैसे आप किसी भी टैग के ऊपर अपना कर्सर लेके आइए, आपको वहाँ पर MDN का रेफरेंस मिल जाता है। देखिए ये रहा, पर क्लिक करेंगे तो आपको ये MDN की वेबसाइट पर लेके जाएगा। ओपन कर लेते हैं MDN की वेबसाइट। ये आपकी MDN की website, MDN Mozilla developer network. आपको MDN पे हर तरह की डॉक्यूमेंटेशन मिल जाती है, HTML की, CSS की, JavaScript की। यहाँ पर बहुत अच्छे से समझा रखी है आपकी पूरी HTML।
अगर आप यहाँ पर पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ एमडीएन को रेफर कर सकते हैं। आप जिस भी एलिमेंट पर क्लिक करेंगे, जैसे हमने पी टैग पर क्लिक करा था तो यहाँ पर पी टैग के बारे में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। ये फायदा होता है आपका वी एस कोड का। और यहाँ पे आप एच वन टैग के बारे में पढ़ सकते हैं। देखिए H one to H six H T M L section heading element, आप इसे बहुत अच्छे से रेफर कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी वेबसाइट है। देखिए यहाँ पर बता रखा है जब भी आप एक वेब पेज बनाते हैं तो उसमें एच वन टैग का आपको बहुत ज़्यादा मल्टीपल यूज़ नहीं करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप बार बार हेडिंग लिखने के लिए एच वन टैग का यूज़ करे जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट हेडिंग बताता है, मैंने आपको बताया था। ऐसा नहीं है कि आप हर हेडिंग लिखने के लिए एच वन टैग का यूज़ कर रहे हैं। मैं आपको एक रेफरेंस और बता देती हूँ, डब्ल्यू थ्री स्कूल्स की वेबसाइट, आप इसे भी रेफर कर सकते हैं अगर आपको एच टी एम एल सीखनी है तो। ये आपको प्रोवाइड करता है कोड एडिटर जो एच टी एम एल में आप यूज़ कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर पूरा इंट्रोडक्शन है, बेसिक एलिमेंट्स हैं, हेडिंग Tags हैं, यहाँ पर आप एच टी एम एल पढ़ सकते हैं। ये देखिए यहाँ बहुत अच्छे से समझा रखा है। अगर आप यहाँ पर ट्राई करना चाहें तो आप वो भी यूज कर सकते हैं इनके कोड एडिटर को। ये देखिए आप यहीं की यहीं चेंजेस कर सकते हैं और यहाँ पर देख सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर लिखूँ हेलो वर्ल्ड और रन करते हैं, ये देखिए आप ये भी यूज कर सकते हैं अगर आपको ये यूज करनी है तो। एम डी एन की वेबसाइट तो सबसे अच्छी है ही एच टी एम एल पढ़ने के लिए। तो मैंने आपको दो सोर्सेज भी बता दिए एच टी एम एल पढ़ने के लिए, आप इन दोनों वेबसाइट को रेफर कर सकते हैं। सो गाइज बस आज की वीडियो में यहीं तक। हमने हेडिंग टैग भी पढ़ लिया है, पैराग्राफ Tags भी देख लिए हैं, लॉरेम इप्सम भी देखा, ब्रेक टैग भी देखा और एम डी एन का रेफरेंस भी देख लिया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर देना इस वीडियो को, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना।
जब भी नेक्स्ट वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, आप कोई वीडियो मिस नहीं करेंगे। और you can also follow me on Instagram. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।